हेलो एवरीवन, मैं सविता आप सबको स्वागत करती हूँ मेरे चैनल में। तो आज मैं लेकर आई हूँ cheesy aloo paratha. यह हर किसी को खाने में पसंद आती है और देख सकते हैं कितना फूला फूला आलू का पराठा, बाहर से बहुत ही क्रंची बहुत ही क्रिस्पी बनती है ये। आपका पराठा भी ऐसे फूला फूला क्रंची क्रिस्पी बनेगा अगर आप छोटी छोटी टिप्स और छोटी छोटी ट्रिक्स के साथ ये बनाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे ही आगे मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम पराठा के लिए आटा गूंद लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून नमक और वन टीस्पून refined oil. Refined oil डालने से आटे में मोम होती है और पराठा ऊपर से क्रंची क्रिस्पी बनती है। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी आटा में। दो से तीन मिनट लगेंगे मुझे इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए। पराठा का जो डो है वो रोटी के डो से थोड़ी सी डिफरेंट बनती है। ऐसा नहीं कि हम रोटी के डो के तरह इसको हम गूंद लेंगे और पराठा बना लेंगे, ऐसे में बिल्कुल अच्छी नहीं बनती है आलू का पराठा। तो उसकी डो थोड़ी सी डिफरेंट होती है रोटी के डो से, और ज़्यादा नर्म भी नहीं कि ज़्यादा हार्ड भी नहीं, हमें मीडियम सा डो बनाना है, मीडियम सा नर्म होगा ये। और आटा ज़्यादा सख्त होने से भी फट सकती है पराठा, और ज़्यादा नरम होने से भी आलू जो है वो चिपक के मतलब बाहर आ जाती है। तो हमें डो जो है मीडियम सा नरम बनाएंगे। आलू के पराठे में यही मेन स्टेप है, डो अच्छी हो तो पराठा अच्छी बनती है। तो देखिए, अब मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालूंगी और आटे को गूंद लूँगी। एक साथ ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें। तो देखिए आटा गूंदने के टाइम हाथ में आटा चिपक जाती है, तो ये एक अच्छी टिप्स है। जब आटा हाथ में चिपक जाए ना तो हाथ में हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे, फिर हम इसको आटे में गूंदेंगे तो पूरा जो आटा हाथ में लगा रहता है वो आटे में बिल्कुल आ, आ जाती है और हाथ पूरा क्लीन हो जाती है। ये बहुत अच्छी टिप्स है, दोनों हाथ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है हमें। और हाथ में आटा लगा रहता है तो अच्छी भी नहीं लगती। तो देखिए पूरी तरह हाथ क्लीन हो गया है।
तो देखिए आटा कितनी नरम है, ऐसा ही आटा चाहिए हमें। तो इसको मैं एक्स्ट्रा दो मिनट के लिए गूंद लूँगी अच्छे से, ताकि जो आटा में ग्लूटेन क्रिएट हो और खिंचापन आ जाए आटे में, तभी हमें आटा पराठा बेलने के टाइम हमें इजी हो। तो देखिए, मैंने अच्छे से गूंद लिया है इसको। इसे मैं अभी कवर करके रखूँगी, पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट दूँगी, फिर हम पराठा तैयार करेंगे। तो उसी टाइम में चलिए हम आलू का स्टफिंग जो है वो तैयार कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे उबला हुआ आलू, ये मीडियम साइज़ के आलू, सात आलू है और वज़न में ये हाफ़ के जी है। और आलू बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, गर्म आलू बिल्कुल भी ना लें पराठास के लिए। और इसे फोक से हम मैश करेंगे तो ये बहुत अच्छे से हो जाती है। तो देखिए आलू को मैंने बहुत अच्छे से मैश कर लिया है। अब कुछ मसाला ऐड करेंगे हम इसमें। तो सबसे पहले मैं टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ। इसमें मैं बहुत ही कम मसाला डालूँगी, बहुत ही सिंपल रखेंगे क्योंकि हम चीज़ डालने वाले हैं तो चीज़ का फ्लेवर आना चाहिए पराठा में, ज़्यादा मसाला हम नहीं डालने वाले हैं इसमें। अब मैं डाल रही हूँ कटा हुआ धनिया पत्ता, कटी हुई हरी मिर्च, बहुत ही बारीक काटा है, देख सकते हैं, चार से पाँच हरी मिर्च है, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले जाएं। दो छोटी चम्मच में coriander powder डाल रही हूँ, धनिया पाउडर, और एक छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पे भुने हुए जीरे का पाउडर, roasted cumin powder. और एक बड़ी चम्मच में डाल रही हूँ यहाँ पे kasoori methi। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि हमने धनिया पत्ता भी डाला है ना, उसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आती है पराठा में। और हम चीज़ पराठा बना रहे हैं तो मैं इसमें कुछ भी खटाई चीज़ नहीं डाल रही हूँ, जैसे कि आमचूर पाउडर हो गया या लेमन हो गया, ये कुछ भी मैं ऐड नहीं कर रही हूँ। चीज़ ऑलरेडी खट्टापन रहता है चीज़ में और उसका टेस्ट बहुत अच्छी आती है पराठा में, तो मैं और कुछ भी दूसरा खट्टा चीज़ ऐड नहीं कर रही हूँ, ठीक है। अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी। चीज़ पराठा में हम आलू का स्टफिंग जो है वो जितना सिंपल रखेंगे उतना ज़्यादा फ्लेवर आती है चीज़ का और बहुत अच्छी लगती है खाने में। ज़्यादा मसाला बिल्कुल भी ऐड ना करें।
तो देखिए, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और चीज़ को भी मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है। तो चलिए अभी पराठा बेलना स्टार्ट करते हैं। तो पराठा बेलने से पहले हम आटा को 15 से 20 सेकंड के लिए और एक बार मैं गूंद लूँगी। तो देखिए कितना नरम आटा है, बहुत ही अच्छा, ऐसा ही होना चाहिए। तो चलिए अभी पराठा बेलते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे रोटी हम जो बनाते हैं उसका जो लोई लेते हैं उससे थोड़ी सी बड़ी लोई लिया है मैंने। उसमें मैंने आटा लगा लिया है और आटा लगाने के बाद हम इसका एक कटोरी सा शेप दे देंगे। दोनों हाथ यूज करके मैं एक कटोरी शेप दे दूँगी। देख सकते हैं मैं अंदर से जो हमारा फर्स्ट फिंगर है उससे दबा रही हूँ अंदर के साइड, और बाहर के साइड भी ऐसे घुमाते हुए मैं हल्का हल्का प्रेस कर रही हूँ। देख सकते हैं, देखिए देखिए ये कटोरी बन गया ना। अभी हम स्टफिंग डालेंगे और जितना बड़ा हम आटा का लोई लिया था उतना ही साइज़ का हम आलू लेंगे और आलू को भी हम हल्का हल्का प्रेस करके सेट करेंगे, थोड़ा थोड़ा दबा देंगे ताकि चीज़ डालने के लिए स्पेस बन जाए। और एक बड़ी चम्मच चीज़ हम डालेंगे इसमें। चीज़ का फ्लेवर अच्छा आना चाहिए तो ज़्यादा चीज़ हम डालेंगे। और फिर इसको हम ऐसे बंद कर देंगे और जो एक्स्ट्रा आटा है उसको मैं तोड़ के निकाल लूँगी। और देखिए हल्के हाथ से मैं प्रेस कर रही हूँ। तो इस तरीके से हम सारा पराठा ऐसे तैयार कर लेंगे। तो देखिए और एक मैं बना के दिखाती हूँ। आटा का लोई ले लें और सूखा आटा लगा लें इसमें और फिर दोनों हाथ यूज़ करके कटोरी शेप दे दें। दोनों हाथ के फर्स्ट फिंगर अंदर के साइड होना चाहिए और थोड़ा-थोड़ा प्रेस करते हुए घुमाते हुए कटोरी का शेप दे दें।
और जो बीच वाला है ना, वो थोड़ा मोटा रहेगा, साइड से हमें पतला करना है। देखिए, कटोरी बन गया ना, फिर हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद भी मैं थोड़ा थोड़ा प्रेस करते इसको दबा रही हूँ और फिर उसके बीच बीच हम चीज़ डाल देंगे। फिर हमें इसे ऐसे बंद करेंगे। देखिए, ऐसे ही हमें बनाना है। तो चलिए अभी हम बेलते हैं। पहले हमें दोनों साइड सूखा आटा लगाना है ताकि ये नीचे से ना चिपके और बेलन में भी ना चिपके। तो देखिए, दोनों साइड मैंने सूखा आटा लगा लिया है और इसे मैं अभी बेलूँगी। और बेलने का भी एक ट्रिक है। बहुत लोगों का कंप्लेन रहता है कि पराठा फट जाता है, साइड से निकल जाती है आलू। तो कैसे बेलना है मैं ये बताऊँगी। अब बीच में ज़्यादा प्रेस ना करें। बीच में ज़्यादा प्रेस करने से क्या होता है, आलू का जो स्टफिंग होता है ना, वो साइड में आ जाती है और फट जाती है। ठीक है, तो बीच में हमें हल्का सा प्रेस करना है, फिर हमें नीचे तरफ ले के बेलना है। तो देखिए, हल्का सा हमें ऊपर लेना है, फिर हल्का सा नीचे भी खींचना है हमें। ठीक है, ऐसे करने से आप जितना भी बड़ा पराठा बना लो, ये कभी नहीं फटेगा। देखिए, बहुत अच्छे से हुआ है। देखिए, बिल्कुल भी नहीं फटा है। और एक मैं बेल के दिखाती हूँ। सूखा आटा अच्छे से लगा लेंगे पहले, फिर बीच में बिल्कुल भी प्रेस नहीं करना है, साइड से प्रेस करना है, साइड से ऊपर से प्रेस करके ऊपर ले जाना है, फिर दबा के नीचे लाना है। देखिए देखिए बहुत ही हल्का प्रेस करना है। बहुत ही हल्का प्रेस करके क्या करेंगे, लेफ़्ट साइड हम ऊपर ले जाएंगे और नीचे जब लाएंगे राइट साइड से बहुत हल्का से खींच के लाएंगे। देखिए, इस तरह करने से आपका पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। और जो आलू का स्टफिंग हमने डाला है वो चारों तरफ इक्वली स्प्रेड होगा। देखिए, इस तरह हम सारा पराठा बेल के तैयार कर लेंगे।
तो चलिए अभी सेक लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक तवा गरम कर लिया है। तवा को अच्छे से गरम होने दें और गरम होने के बाद हम इसमें पराठा डाल देंगे। और यहाँ पे गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में हम पराठा को एक साइड दो मिनट तक सेक लेंगे और फिर हम पलटने के बाद दूसरी साइड भी हम दो मिनट तक सेकने के बाद ऊपर से हम तेल या घी या बटर कुछ भी आप डाल सकते हैं, कुछ भी डाल के आप सेक लें अच्छे से। मैं यहाँ पे refined oil यूज़ कर रही हूँ। फिर दूसरी साइड भी मैं तेल डाल रही हूँ और चारों तरफ़ अच्छे से तेल लगा लूँगी मैं। स्टार्टिंग से आप ज़्यादा ना दबाएँ इसको, हल्का हल्का हमें प्रेस करना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए। देखिए धीरे धीरे प्रेस करने के बाद पराठा बिल्कुल फूल चुका है। और जब पराठा अच्छे से फूल जाए ना, हम ऊपर से उसको थोड़ा धीरे धीरे दबाएंगे। देखिए मैं कैसे दबा रही हूँ। ऐसे में क्या होता है, नीचे में पराठा अच्छे से पकेगा और क्रिस्पी बनेगा पराठा। देखिए ऐसे धीरे धीरे हम दबाएंगे, दोनों साइड हम उलट पलट करके ऐसे दबाएंगे। और देखिए पराठा कितना क्रिस्पी और कितना यमी दिख रही है। बहुत क्रिस्पी बना है और बहुत टेस्टी बना था। देखिए तो देखिए हमारा cheesy aloo paratha बनके तैयार है और ये कितनी यमी, कितनी क्रिस्पी दिख रही है। ये बहुत टेस्टी, बहुत यमी बना था। इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपकी पराठा भी बहुत बढ़िया बनेगी। बस जो मैंने बताया छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स, उसे ज़रूर फॉलो करें और आपकी पराठा भी बहुत बढ़िया बनेगी। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें और आगे ऐसे मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। और हाँ, subscribe के पास जो बेल आइकन का बटन है ना, उसे प्रेस करें ऑल पर, ताकि मेरे आगे आने वाली सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Stay home, stay safe, take care, bye bye.